जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने जाना कि किसी भी पावर सप्लाई कंपनी में जो हमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर यदि हमें अपने नाम को चेंज करना हो या किसी के नाम से जो कनेक्शन है उसे अपने नाम पे करना है या फिर अपने नाम के कनेक्शन को किसी और के नाम पे करना है, तो उसका सही सही पूरा प्रोसेस क्या है। तो दोस्तों, उस प्रोसेस में हम लोगों ने जाना कि हमें उस एप्लीकेशन को कैसे फिलअप करना है ऑनलाइन। उसके बाद हमें एक एप्लीकेशन नंबर भी मिल गया है ना। तो अब एप्लीकेशन नंबर मिलने के बाद उस एप्लीकेशन नंबर की माध्य मदद से, उस एप्लीकेशन नंबर की मदद से यदि उस फिलअप किए गए ऑनलाइन फॉर्म का स्टेटस यदि हमें जानना हो तो कैसे जानेंगे, आज की वीडियो में हम वही जानेंगे। तो दोस्तों, प्रोसेस बहुत ही आसान है, प्रोसेस बहुत ही सिमिलैरिटीज से गुजरती हुई प्रोसेस जाएगी, बहुत ही आसान है। आप भी इसको बहुत ही आसानी से उस स्टेटस, उस एप्लीकेशन नंबर की हेल्प से उस स्टेटस को ट्रैक कर पाएंगे, जान पाएंगे कि क्या स्थिति है हमारे एप्लीकेशन का जो हमने अप्लाई किया था ऑनलाइन अपने नाम को चेंज करने के लिए या किसी के नाम के कनेक्शन को अपने नाम पे करने के लिए। ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारे चैनल के माध्यम से वीडियोस को देख रहे हैं तो चैनल को जरूर Subscribe कर दें बगैर सोचे समझे, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आप हर वीडियोस के माध्यम से आप कुछ ना कुछ सीखेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आइए हम लोग प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले हम किसी भी सर्च इंजन में CSC या जो भी जिस किसी का भी सर्विस आप यूज़ कर रहे हैं उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे। और जैसे मैं CESC का यूज़ करता हूँ तो मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे गया और सबसे पहला जो ऑप्शन है उसको, मतलब उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाएंगे। हमने पहला ऑप्शन क्लिक किया और ऑफिशियल वेबसाइट पे चला गया। उसके बाद ये पॉपअप आ रहा है, इसको हम कट कर देते हैं। हम स्क्रॉल डाउन नीचे आते हैं। जो प्रोसेस हमने नेम चेंज के लिए एप्लीकेशन किया था वही प्रोसेस है। तो हम यहाँ पे क्या करें, नेम चेंज पर क्लिक करेंगे तो देखिए हमारे पास एक ऐसा पेज आया। ठीक है, इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहला ऑप्शन जनरल नेम चेंज पर क्लिक करेंगे। क्लिक कर दिए। देखिए अब यहाँ पे हमें क्या करना है, चेक स्टेटस करना है। हमें, हम ये वीडियो खास किस लिए है कि हम उस स्टेटस को चेक करेंगे जिस जिस एप्लीकेशन को पिछली बार हमने सबमिट करा है नेम चेंज करने के उद्देश्य से, तो उस एप्लीकेशन नंबर के माध्यम से, मदद से, माध्यम से, मदद से हम क्या करेंगे, स्टेटस को चेक करेंगे कि हमारी जो एप्लीकेशन की क्या स्थिति है। तो प्रोसेस यहाँ तक आएंगे, हमें एक ऑप्शन मिलेगा चेक स्टेटस पर क्लिक करेंगे। तो चेक स्टेटस पर क्लिक करेंगे, देखिए फॉर्म नंबर पूछ रहा है, तो आपको एप्लीकेशन नंबर दिया गया था जब आपने एप्लीकेशन को सबमिट किया था, तो उस एप्लीकेशन नंबर को आप यहाँ पे पुट करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, सबमिट पर नॉर्मली क्लिक करेंगे। बहुत ही छोटा, बहुत ही आसान प्रोसेस है दोस्तों। बहुत ही वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और बहुत ही आसानी से आप उस स्टेटस को चेक कर पाएंगे एप्लीकेशन आईडी, एप्लीकेशन नंबर के थ्रू। कोई भी एप्लीकेशन आप सबमिट करते हैं, ऑनलाइन प्रोसेस करते हैं, तो आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिलेगा। उस नंबर को आप ख्याल रखिएगा, कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा और उससे चेक स्टेटस पे आके आप उसका स्टेटस जान पाएंगे, बिल्कुल इस तरह। तो इस बार हमने फॉर्म नंबर को लिख लिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, नॉर्मली सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो देखिए transfer of supply is under process, क्या है, अंडर प्रोसेस है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। मतलब कल की डेट पे ही हमने नेम चेंज का एप्लीकेशन जो है फिलअप किया था ऑनलाइन, तो हमें एक एप्लीकेशन नंबर मिला था। तो अभी उसका स्टेटस क्या दिखा रहा है, transfer of supply is under process, मतलब वो अंडर प्रोसेस में है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ। जब प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे डिटेल्स आ जाएगा कि आपका जो है ट्रांसफ़र हो चुका है, क्या अमाउंट लगेगा, सिक्योरिटी डिपॉजिट, वो आपसे कांटेक्ट कर लेंगे बाय मेल, बाय कॉन्टैक्ट, जो नंबर आपने वहाँ पे दिया था। ठीक है दोस्तों, तो ये था पूरा प्रोसेस एप्लीकेशन नंबर के मदद से, एप्लीकेशन नंबर के माध्यम से यदि आपको स्टेटस चेक करना हो आपके एप्लीकेशन का, तो आप इस प्रोसेस को फॉलो करके बिल्कुल आसान, आसानी से कर पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसा रहा हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। और हाँ, अभी तक यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हर वीडियो को आप, आप एक जैसा प्यार दें दोस्तों। वीडियोस को देखें, समझें, उसको यदि प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है, कभी पड़ती है तो वीडियो की हेल्प लेकर आप उस प्रोसेस को कर पाएंगे। तो दोस्तों बस रिक्वेस्ट यही है कि चैनल को यदि अभी तक मैंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। फिर मिलेंगे अगले गुरुत्वपूर्ण वीडियो में बहुत ही गुरुत्वपूर्ण टॉपिक पर, टॉपिक लेकर हम आएंगे अपने चैनल के माध्यम से। तब तक के लिए thank you, thank you very much. जय हिंद दोस्तों।